दोस्तों जय श्री राम। आज का विषय वस्तु बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण है। आज का विषय वस्तु है इस मजबूरी के कारण रावण ने कभी माँ सीता को स्पर्श नहीं किया। बहुत तरह के तर्क आते हैं रावण के पक्ष में। कुछ लोग अच्छे पक्ष रखते हैं, कुछ लोग बुरा पक्ष रखते हैं। अच्छा पक्ष रखने वाले लोग बोलते हैं वह शिव जी के उपासक थे, वह ब्राह्मण कुल के में पैदा हुए थे, वो चारों वेदों के ज्ञाता थे। जो बुरे पक्ष को उठाते हैं वह बोलते थे वो मिदरा वो मदिरा पान करते हैं, मांस भक्षण करते हैं, कई स्त्रियों के साथ दुराचार किया। लेकिन फिर भी उसके अंदर इतनी इंसानियत थी कि उन्होंने कभी माँ सीता को स्पर्श नहीं किया गलत नियत से। यह बात पूर्ण रूपेण गलत है। आज इस कार्यक्रम में मैं इन चीजों को प्रूफ करने जा रहा हूं। लोग रामायण में राम के ऊपर बात करते हैं, हनुमान जी के ऊपर बात करते हैं। आज मैं रामायण में रामायण के संबंध में रावण के ऊपर बात करने जा रहा हूं। बहुत ही महत्वपूर्ण विषय वस्तु आज मैं आपकी सेवा में रखने जा रहा हूं और अंतिम निर्णय इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ आपका होगा। चलिए कार्यक्रम को प्रारंभ करते हैं। देखिए हुआ क्या था, एक वेदवती नाम की ऋषि कन्या थी। एक बेसिकली एक ऋषि थे कुशोध्वज नाम के, उसकी पुत्री थी वेदवती। उसका ईश्वर में बहुत अधिक आस्था था और वह निरंतर पूजा पाठ जप करती थी नारायण को अपने पति रूप में पाने के लिए, नारायण को अपने पति रूप में पाने के लिए। और उनकी जो ऋषि पिता थे वह भी अपनी बच्ची के बात से पूरी तरीके से आश्वस्त थे और हर तरीके का उन्हें सहयोग करते थे। ठीक है बेटा, तुम्हारा सोच सही है, तुम इस दिशा में निरंतर प्रयास करो, एक दिन नारायण तुम्हें पति के रूप में अवश्य ही प्राप्त होंगे। अब वेदवती जो है वह निरंतर पूजा पाठ करने लगी। कई राजा महाराजा आए और वहां पर अपने विवाह हेतु प्रस्ताव रखा, सभी को वेदवती ने मना कर दिया। इसी क्रम में एक दिन रावण भी वहां पर अपने विवाह का प्रस्ताव रखे। वेदवती ने उन्हें अपने मन की इच्छाओं को जाहिर किया, भाई ऐसी ऐसी बात है, इसलिए मैं आपके साथ विवाह नहीं कर सकती। रावण उतने में गुस्से में आ गया, क्रोध में वेदवती के बालों को पकड़ के घसीटने लगे। वेदवती क्या करती, तुरंत अपने हाथों को तलवार बनाकर अपने बाल को काट दी और अपने आप को रावण के चंगुल से छुड़ाया और उस राक्षस के स्पर्श होने के कारण वहीं पर अपने शरीर को अग्नि में समाहित कर दी। लेकिन उसके पूर्व उसके पूर्व उन्होंने रावण को एक अभिशाप दिया, आज के बाद यदि तुम किसी भी कन्या को, स्त्री को उसके इच्छा के बिना दुर्व्यवहार के इंटेंशन से यदि आप किसी को छूते हो तो उसी समय तुम्हारा पूरा शरीर नष्ट हो जाएगा, उसी समय तुम मरण को प्राप्त होगे। ऐसा नहीं था कि रावण अपने सबसे पहले सीता मैया को अपहरण करके अपने लंका में ले आया, उसके बाद पोलाइटली कन्विंस करने की कोशिश किया। वह उसकी मजबूरी थी, वह उसकी इंसानियत नहीं थी। बेसिक अंतर को समझना बहुत जरूरी है। वह इंसानियत के नाम से उसे नहीं छुपाया या मजबूरी के नाम से नहीं छुपाया, इस चीज का आकलन करना बहुत जरूरी है। आज हम 21वीं सदी में हैं, हमारे पास हर एक चीज को सर्च करने का आज हमारे पास ऑप्शन है। आज हम घर में मोबाइल में बैठे-बैठे चीजों को देख सकते हैं। चीजों का आकलन करना बहुत महत्वपूर्ण है, एक्चुअल में उसका करेक्टर कैसा था। चलिए दोस्तों, आज के लिए आप सभी मुझे इजाजत दें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक अवश्य कीजिएगा। आज के लिए जय जय श्री राम।